Happy birthday to you.
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. और आज दिनांक 11 जुलाई को पैदा हुए लोगों के लिए हमारी तरफ से बहुत सारी हार्दिक शुभकामनाएं, बहुत सारी शुभकामनाएं। आप खूब यशस्वी बने, खूब देश का नाम रोशन करें, स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, बड़ों का आदर करें, इस धरती को हरी भरी रखने के लिए खूब सारे पौधे लगाएं। इन शुभकामनाओं के साथ शुरुआत करते हैं दिनांक 11 जुलाई को पैदा हुए लोगों के पूरे वर्ष के हाल के बारे में जानने की। और सबसे पहले शुरुआत करते हैं ये बताने का कि जो 11 जुलाई को पैदा हुए लोग हमारे मित्र जो विद्यार्थी हैं, अभी अध्ययन कर रहे हैं, उनका वर्ष कैसा बीतेगा। आप सबके लिए शिक्षा के नए अवसरों को देगा ये साल। अगस्त से अक्टूबर अद्भुत पढ़ाई करेंगे आप, स्वास्थ्य का लाभ मिलेगा, मित्रों का साथ रहेगा। ऐसे लोग जो 11 जुलाई को पैदा हुए हैं और शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं अभी, उनके लिए नई जगह पे एडमिशन के निमित्त अक्टूबर के बाद दिन अद्भुत है, बहुत उत्तम है। तो अक्टूबर के बाद कोशिश करिएगा नई जगह पे एडमिशन के लिए। बाहर जाकर पढ़ाई के लिए भी दिसंबर के लास्ट में विदेश का वीजा लग जाएगा। 11 जुलाई को पैदा हुए हैं और पढ़ाई कर रहे हैं, लोन भी मिल जाएगा, एजुकेशन लोन 15 जनवरी के बाद। फरवरी, मार्च, अप्रैल अद्भुत समय रहेगा। इस बीच अगर पीजी चेंज करने के लिए सोचें तो फरवरी में सोच सकते हैं या फिर होली के बाद। दिनांक 11 जुलाई को पैदा हुए लोग व्यापार अगर करते हैं तो नया लोन मिल सकता है। सितंबर से नवंबर के बीच में अच्छा लाभ का योग बनेगा, रुके धन की प्राप्ति भी होगी। जमीन जायदाद में निवेश के लिए अक्टूबर नवंबर विलक्षण रहेगा। कुछ संतान के पक्ष को लेकर के बिजनेस में डावाडोल स्थिति रहेगी, बच्चा ध्यान नहीं देगा, बिजनेस डूब सकता है। विदेश जाकर व्यापार आरंभ करने के लिए अगर कोई विचार कर रहा है, कोई कंपनी डालने के लिए विचार कर रहा है तो समय अनुकूल है, डाला जा सकता है। समय होगा जनवरी से मार्च का बीच।
प्रोडक्शन यूनिट चलाना चाहते हैं या इस तरह का कुछ आरंभ करना चाहते हैं तो भी समय बहुत अनुकूल है। दिनांक 11 जुलाई को जन्म पाए लोगों के लिए एक शुभ अवसर मिलेगा बिजनेस में, रुके धन की वापसी फरवरी के बाद। प्राइवेट सेक्टर अगस्त अक्टूबर नई नौकरी की चांसेस हैं। नवंबर दिसंबर काम थोड़ा सा रुक रुक कर चलेगा। जनवरी फरवरी में पुनः आप प्रयास करेंगे, पुराने बॉस से मुक्ति मार्च के बाद मिलेगी। जमीन जायदाद में निवेश अप्रैल मई में जरूर करिएगा और मई जून में ही विदेश यात्राएं भी संभव है। गवर्नमेंट सेक्टर लाभ के नए अवसर खोलेगा ये साल। आउट ऑफ टर्न प्रमोशन के चांसेस सितंबर में हैं। अक्टूबर महीना थोड़ा तनावपूर्ण रहेगा कुछ पारिवारिक दिक्कतों के कारण। नवंबर दिसंबर में प्रमोशन के चांसेस रहेंगे। जनवरी और फरवरी में मनचाहे स्थानांतरण के लिए पैरवी कर सकते हैं। मार्च अप्रैल बॉस के साथ तालमेल थोड़ा सा मुश्किल से बैठेगा। मई जून में कुछ षड्यंत्र के शिकार हो सकते हैं कार्यक्षेत्र में। दाम्पत्य जीवन, रिश्ते में डामाडोल रहेगा स्थिति। कई ऐसे अवसर आएंगे जब आप लोग अलग-अलग रास्ता चुनने के लिए विचार करेंगे, फिर भी रिश्ता चल जाएगा। किसी बुजुर्ग की मदद अक्टूबर में बहुत काम आएगी। नवंबर दिसंबर में स्वास्थ्य पर, पति पर या पत्नी पर खर्च हो सकता है। हॉस्पिटलाइज्ड होने की नौबत आएगी। किसी पुरानी बीमारी के पुनर्जागरण की संभावना है। दिनांक 11 जुलाई को पैदा हुए लोग लव लाइफ में ऐतिहासिक रहेंगे। प्रेमिका के प्रति समर्पण आपसे होगा और प्रेमी के लिए न्यौछावर होना आपसे होगा। शादी की बात नवंबर में कर लीजिएगा, फरवरी की मुहूर्त में सहनाई बच जाए। दिनांक 11 जुलाई को पैदा हुए लोगों के स्वास्थ्य की चर्चा करें तो चेस्ट की दिक्कत हो सकती है, छाती से संबंधित। कोई ऐसी बीमारी भी डायग्नोज हो सकती है जो लंबी चलने वाली हो। ध्यान दीजिएगा, सावधान रहिएगा। उपाय क्या करना है, 3 पीपल के पौधे किसी शिवालय में, विद्यालय में लगा दें और 3 बच्चों को खाना खिला दें।
आज जिनकी शादी की सालगिरह हो, तीन शनिवार लगातार किसी बाहरी विधवा को कुछ दवा और फल का दान करें। ये दो काम करिएगा, जरूर आपके लिए फायदे का सौदा होगा। मित्रों, बारिश के कारण मुंबई दौरा पोस्टपोन्ड कर दिया गया है, तो एक बार आप लोग स्टाफ से व्हाट्सएप पर कॉल पर आप बात कर सकते हैं और नेक्स्ट डेट फाइनल जान सकते हैं। स्क्रीन पे भी ध्यान दे दीजिएगा, लिखा हुआ भी आ जाएगा। Thank you, बहुत बहुत शुक्रिया। कोटा आ रहे हैं, मिल सकते हैं। नमस्कार, जय श्री कृष्णा, श्री राधे।